नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मैं doctor Rajesh Kumar Verma, senior consultant orthopaedic surgeon, Manipal hospital Ghaziabad, Uttar Pradesh से बात कर रहा हूँ। आज हम बात करेंगे शोल्डर जॉइंट की, कंधे के जोड़ की, उसमें होने वाली कॉमन प्रॉब्लम्स की और उसके लिए क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं, इलाज के लिए क्या-क्या डिफरेंट हमारे हाथ में ऑप्शंस होते हैं उनकी। शोल्डर जॉइंट जो कि एक कॉम्प्लेक्स कैटेगरी का जॉइंट माना जाता है। जॉइंट में जनरली दो हड्डियां होती हैं, पर शोल्डर जॉइंट में तीन हड्डियां मिलकर उसे बनाती हैं और जिसको एक्चुअली हम शोल्डर गर्डल बोलते हैं। It is not a joint, it is a shoulder girdle, जिसमें एक हंसली की हड्डी यानी क्लेविकल, बाजू की हड्डी यानी ह्यूमरस और पीछे पीठ में साइड की एक हड्डी जिसके हम स्कैपुला बोलते हैं, ये तीन हड्डियां मिलकर इस शोल्डर गर्डल को बनाती हैं। हमारा शोल्डर जॉइंट मोबिलिटी के लिए बना है। इसको हम हर डायरेक्शन में चला सकते हैं, हाथ को हम हर डायरेक्शन में घुमा सकते हैं, as compared to hip joint which is more of a kind of joint which is made for stability and not mobility. उसके ऊपर हम वजन डालते हैं, चलते हैं, उसको दौड़ते हैं, उसका स्टेबल रहना ज़रूरी है, इसलिए उसकी मोबिलिटी रेंज ऑफ मोशन से थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ हो गया है during the evolution of human species. Shoulder joint की प्रॉब्लम्स को हम ब्रॉडली दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, एक हड्डियों से संबंधित और एक उसके आसपास मांसपेशियां और लिगामेंट्स जिसे जो जोड़ों को जोड़ने के लिए रस्सियां होती हैं उससे संबंधित। हट इस डिस्कशन में हम ट्यूमर्स के बारे में चर्चा नहीं करेंगे। हम चर्चा करेंगे एज रिलेटेड आर्थराइटिस, फ्रैक्चर्स और सॉफ्ट टिश्यू यानी कि झिल्लियां और मांसपेशियां जब फट जाती हैं तो क्या प्रॉब्लम होती है उससे रिलेटेड। फ्रैक्चर्स में हंसली की हड्डी का फ्रैक्चर काफ़ी सालों तक कंजर्वेटिव मेथड यानी कि उसके ऊपर पट्टी बांध के उसे जोड़ दिया जाता था, पर पिछले 10 से 12 साल की रिसर्च के हिसाब से अगर हम उस पर एक प्लेट लगाते हैं या उसका एक्यूरेट रिडक्शन बैठाकर उसको फिक्स करते हैं तो हमारा फंक्शनल आउटकम यानी कि रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आता है। दूसरी हड्डी हमारी बाजू की हड्डी है, जिसमें शोल्डर जॉइंट की तरफ अगर फ्रैक्चर्स हो जाते थे तो पहले लगभग 10 से 15 साल बाद, या मैं बोलूँ 20 साल पहले, हम उसको सिर्फ पट्टी में ही जोड़ देते थे, पर अब उसके लिए स्पेशल फिक्सेशन डिवाइसेस मार्केट में हैं, प्लेट्स हैं, थ्रेड्स हैं, स्क्रूज हैं, जिसके यूज़ करके हम उसको एक्यूरेटली जोड़ सकते हैं और फंक्शनल आउटकम ऑलमोस्ट पहले जैसी ला सकते हैं। स्कैपुला यानी पीछे की हड्डी के फ्रैक्चर्स में यूजुअली सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ती जब तक कि बहुत ही वाइडली डिस्प्लेस्ड फ्रैक्चर ना हो, फ्रैगमेंट्स बहुत दूर दूर तक नहीं हो और आपका जॉइंट इनकॉन्ग्रुएंट हो गया हो, यानी एक दूसरे के ऊपर अच्छी तरह ना बैठा हुआ हो। आसपास की मांसपेशियां और आसपास की झिल्लियां और आसपास के लिगामेंट्स में सबसे इम्पॉर्टेंट लिगामेंट जो है वो है रोटेटर कफ के टेंडन्स। रोटेटर कफ यानी चार मांसपेशियां जो कि शोल्डर जॉइंट को एनगल्फ कर लेती हैं, चारों तरफ से कवर करके रखती हैं और हमारी शोल्डर की मूवमेंट्स में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल होता है उनका। इनके टीयर चोट लगने से भी हो सकते हैं, उम्र के साथ साथ इनकी ब्लड सप्लाई कम हो जाती है, इनकी थिनिंग हो जाती है और ये स्पॉन्टेनियसली भी अपने आप भी धीरे धीरे करके कई बार फट जाते हैं और इनका रिपेयर करना ज़रूरी होता है क्योंकि इनका रिपेयर नहीं करने पे शोल्डर की मूवमेंट भी चली जाती है और पेनफुल शोल्डर भी रहता है। इनका रिपेयर यूजुअली हम लोग एक दूरबीन की तकनीक से करते हैं जिसमें एक कैमरा जॉइंट के अंदर जाता है, स्क्रीन पे देखकर हम उसको एग्जैक्टली कहाँ कहाँ से डैमेज हो रखा है उसको आइडेंटिफाई करके, उसको फ्रेश करके उसको वापस अपनी जगह पर जोड़ देते हैं कुछ छोटे स्क्रूज के द्वारा जिसके ऊपर धागे ऑलरेडी पहले से लगे हुए होते हैं, जिनको हम सूचर एंकर्स बोलते हैं। इसी प्रकार से शोल्डर जॉइंट डिसलोकेशन जो कि काफ़ी कॉमन इंजरी है, उसमें more often than not almost her joint dislocation में सामने की तरफ से शोल्डर जॉइंट की झिल्ली को थोड़ी सी इंजरी होती है। इंजरी अगर कम है, चोट कम है तो हमारा काम चल जाता है। अगर हम एथलीट्स नहीं हैं और हम एक कॉमन आदमी हैं तो हमारा काम चल जाता है, पर अगर वो इंजरी बड़ी है तो उस झिल्ली को वापस अपनी जगह लाकर रिपेयर करने की ज़रूरत पड़ती है। इस चोट को हम बोलते हैं बैंकार्ट लीजन, जो कि हमारे शोल्डर के कप के आगे लगी हुई झिल्ली फटने के कारण प्रोड्यूस होता है। रिपेयर को बोला जाता है बैंकार्ट रिपेयर। यह भी लगभग आज की डेट में सारे सर्जन दूरबीन की विधि से ही करते हैं। इसमें भी छोटे स्क्रू लगते हैं जिसके ऊपर धागे लोडेड होते हैं। बहुत ही मिनिमली इन्वेजिव सर्जरी होती है, चीरे बहुत छोटे लगते हैं, सारा काम स्क्रीन में देखकर ही होता है। Results are wonderful. Usually redislocation के चांसेस बड़े कम होते हैं। परंतु ट्रीटमेंट ऑप्शंस से ज़्यादा ज़रूरी है आपको अपना जोड़ बचा के रखना। हम लोग सुबह उम्र जैसे जैसे बढ़ती है तो एक रेगुलर एक्सरसाइज पैटर्न में आ जाते हैं। हम शोल्डर जॉइंट की भी करते हैं एक्सरसाइज, हम गर्दन की भी करते हैं, हम बाकी मांसपेशियों की भी करते हैं, पर शोल्डर जॉइंट पर्टिकुलरली आपको ये याद रखना है कि इसकी एक्सरसाइज करने के टाइम आपकी स्पीड बहुत स्लो होनी चाहिए, रेंज ऑलमोस्ट कंप्लीट होनी चाहिए, पर स्पीड बहुत ही कम होनी चाहिए। इससे हमारे रोटेटर कफ टेंडन्स यानी कि आसपास की झिल्लियों की स्ट्रेचेबिलिटी यानी इलास्टिसिटी बनी रहती है और उनके टीयर होने का डर कम हो जाता है। विगरस शोल्डर मूवमेंट्स करने से शोल्डर जॉइंट का डीजनरेशन यानी कि एज रिलेटेड चेंजेस फास्ट आते हैं। उनकी हड्डियाँ बढ़ बढ़ने के कारण झिल्लियों को चोट लगने की संभावना कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है। मैं यही कामना करूँगा कि आप अपने शोल्डर जॉइंट को बचा कर रखें, नियमित व्यायाम करें, खान पान का ध्यान रखें। एक पर्टिकुलर एज के बाद, which I will suggest is 50, बहुत ज़्यादा हैवी लोड सडनली ना उठाएं, सडनली कोई भी स्पोर्ट्स ना शुरू करें और सडनली कोई भी हैवी एक्टिविटी लाइक जिमिंग ना शुरू करें। पहले जॉइंट को स्ट्रेच करें, कंडीशन करें और उसके बाद आप अपने जॉइंट से किसी भी लेवल की एक्सरसाइज ले सकते हैं। धन्यवाद। Thank you very much for listening to me. I am Dr. Rajesh Kumar Verma from Manipal Hospital, Ghaziabad.